नमस्कार प्रिय कर्क राशि वाले, तुम क्यों सोचते हो कि तुम्हारा कुछ नहीं होगा? ये अप्रैल महीने के राशिफल में इतना ज्यादा शुभ ग्रहों का योग है कि इस बार दुनिया आपको देखते चली जाएगी। जी हाँ, नमस्कार प्रिय कर्क राशि वाले, 1 अप्रैल से लेकर के 30 अप्रैल के मध्य का संपूर्ण मासिक राशिफल लेकर के हर बार की तरह इस बार भी मैं astrologer dr. ravi gupta आपके समक्ष प्रस्तुत हो गया हूं। मैं आपको बताऊंगा कर्क राशि वाले कैसा रहेगा पूरा का पूरा अप्रैल महीने का हाल, जिसमें जीवन के सारे मुख्य बातों का मैं चर्चा करूंगा। कर्म से लेके संपत्ति, दाम्पत्य, लव लाइफ, जितने भी महत्वपूर्ण अंग हैं जीवन के, सभी के बारे में चर्चा करूंगा। साथ में वीडियो के अंतिम पड़ाव में यह भी बताऊंगा अगर ग्रहों में किसी प्रकार की कोई अस्थिरता है तो कौन सा आपको उपाय कर लेना चाहिए ताकि पूरा का पूरा महीना जो है आपका बहुत ही अच्छा जाए। ये जो राशिफल है चंद्र राशि पर आधारित है। जिनको अपना चंद्र राशि पता है ठीक है, नहीं तो आप नाम या लगन के अनुसार भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए कर्क राशि वाले, सबसे पहले प्रारंभ करता हूं कि कैसा रहेगा आपके जीवन में कर्म क्षेत्र का हाल, मतलब नौकरी या व्यवसाय का हाल अप्रैल के महीने में आखिर कैसा होने वाला है कर्क राशि वाले। कर्क राशि वाले वर्तमान समय में आपके जीवन में देवगुरु बृहस्पति कर्म क्षेत्र में ही बैठे हुए हैं। कर्म क्षेत्र यानी कर्म का घर होता है और वहां पे बुध भी विराजमान है 9 अप्रैल तक। और कर्म के आधिपत्य मंगल जो है ये 23 अप्रैल तक अष्टम भाव में है, जिसका मतलब एक तो कंफर्म हुआ कि इन दिनों थोड़ा सा कर्म क्षेत्र में स्ट्रगल और परेशानी तो चल रहा है, लेकिन 6 अप्रैल को शनिदेव जो है ये बृहस्पति के नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद में प्रवेश कर जाएंगे, जो आपके कर्म क्षेत्र के मालिक हैं। अब यहाँ पे क्या होगा कि सबसे बड़ा आपके साथ लाभकारी ये हो ये वो ये होगा कि कर्म क्षेत्र में जो शनि की नीच दृष्टि पड़ रही है इसका प्रभाव घट जाएगा। मतलब 6 अप्रैल से लेकर 23 अप्रैल के मध्य में आपके व्यापार में कुछ बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। 6 अप्रैल से लेकर के 23 अप्रैल के मध्य में कुछ अस्थिरता या अशांति जो हो रहा था इसमें सुधार होना चालू हो जाएगा। लेकिन 13 अप्रैल को सूर्य आ जाएंगे कर्म क्षेत्र में उच्च का। 13 अप्रैल से जो नए नौकरी व्यवसाय को लेकर परेशान है आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। और 23 अप्रैल से कर्म का मालिक जब भाग्य में आ जाएगा, मंगल केंद्र त्रिकोण बन जाएगा, तो इस पर तो सोने में सुहागा हो जाएगा। मतलब 13 अप्रैल से नए नौकरी व्यवसाय के योग में जबरदस्त वृद्धि है। इसके अलावा जो है जो लोग अपने नौकरी में स्विच या बदलाव करना चाहते थे, 13 अप्रैल से आपके लिए बहुत बढ़िया समय रहेगा। हाँ, एक बात यहाँ पे अवश्य मैं बताना चाहूँगा कि जो लोग भी लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में पैसा लगा रहे हैं, आप लोगों के लिए 23 अप्रैल के बाद बहुत बढ़िया समय रहेगा। या फिर किसी प्रकार के किसी के जॉब में कोई लिटिगेशन या विवाद है, या आप क्वालिफाई होकर के भी डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं, तो आपका 23 अप्रैल के बाद इसमें ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन 23 अप्रैल से पहले यानी 13 अप्रैल से कुछ बड़ा शुरुआत हो जाएगा और ये शुरुआत होना अत्यंत आवश्यक है। और आय का मालिक शुक्र जो है ये 24 अप्रैल को भी कर्म क्षेत्र में चला जाएगा। मतलब आपके जीवन में 23 अप्रैल के बाद विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट का योग तो बनेगा, लेकिन जिनको खास करके विदेशों से ही ज्यादा काम होता है आपके लिए 24 अप्रैल के बाद का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि 24 अप्रैल से पहले थोड़ा सा संघर्ष देखने को मिल सकता है।
कैसा रहेगा आपके जीवन में विदेश यात्रा का हाल? कर्क राशि वाले, इस महीने विदेश यात्रा संसार का कोई ताकत नहीं रोक सकता है। आपके शुरुआत से ही विदेश यात्रा का योग जबरदस्त बनेंगे, लेकिन 9 अप्रैल से बुध वक्री होकर के जब आपके आय स्थान में जाएगा तो आपके जीवन में इतना बड़ा बदलाव होगा कि कहना नहीं है, क्योंकि द्वादश का मालिक जब आय भाव में आएगा तो विदेश यात्रा का योग बन जाएगा और जबरदस्त बनता हुआ दिखेगा। यानी 9 अप्रैल से 25 अप्रैल के मध्य में विदेश यात्रा के संजोग बेहतर बन जाएंगे। किसी प्रकार का कोई लिटिगेशन है या विवाद है, पासपोर्ट को लेके, ग्रीन कार्ड को लेके, वीजा एक्सटेंड को लेकर के, या किसी प्रकार की भी कोई समस्या है तो वह 9 अप्रैल से 23 अप्रैल के मध्य में थोड़ा थोड़ा ठीक होगा और 24 अप्रैल से विदेश यात्रा प्रारंभ हो जाएगा। मतलब विदे-, विदेश यात्रा का जो शुरुआत है इस महीने के थोड़े अंत में दिख रहा है। देखिए इनकम की स्थिति कैसी रहेगी, बिना इनकम को तो कुछ नहीं होना, यह बात तो सच्चाई है। आजकल के समय में पैसे पे ही दुनिया टिक गई है। आपके आय कारक ग्रह कौन है? शुक्र। और धन कारक ग्रह कौन है? सूर्य। अब यहां पे मैं आपको बताना चाहता हूं, इस महीने पैसे की कमी नहीं है, इसलिए तो मैंने बोला था क्यों सोचते हो कि दुखी हो ना, दुनिया इस बार आपको देखेगी। तो यहां पे क्या है कि आपके धन भाव पे शनि और बृहस्पति की, शनि और मंगल की दृष्टि तो पड़ रही है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बढ़ोतरी 6 अप्रैल से होगा, जब शनि बृहस्पति के नक्षत्र में जाएंगे तो बृहस्पति का बल बढ़ जाएगा, बृहस्पति धन भाव को देख रहे हैं। तो आपके जीवन में 6 अप्रैल से 13 अप्रैल के मध्य का जो धन का मामला है ये थोड़ा सामान्य रहेगा, आता रहेगा, काम आपका चलता रहेगा, कुछ बहुत बड़ा नहीं होगा। लेकिन 13 अप्रैल से जैसे ही धन का मालिक सूर्य उच्च का होगा और 9 अप्रैल से जो है बुध आय स्थान में जाएगा, इतिहास बदल जाएगा। यानी 9 अप्रैल से थोड़ा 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 जो आपके पैसे फंसे हुए हैं गवर्नमेंट के पास या लिटिगेशन से रिलेटेड या प्रॉपर्टी विवाद को लेकर के, वो आने चालू हो जाएंगे। लेकिन जैसे ही 13 अप्रैल को सूर्य उच्च का हो जाएंगे, धन का मालिक उच्च का हो जाएगा, देवगुरु बृहस्पति के साथ बढ़ जाएगा, इतिहास बदल जाएगा। यानी 13 अप्रैल के बाद इनकम का सोर्स बहुत जबरदस्त बढ़ेगा, बड़े बड़े लोगों से कांटेक्ट होंगे, जहां भी आपके फंड फंसे वो अभी निकलता हुआ दिखेगा। मनी सेविंग के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। और सबसे बड़ी बात क्या है कि बचा कुचा असर जो है आपका आय का मालिक शुक्र पूरा कर देगा, वह पूरा का पूरा इसी महीने, क्योंकि भाग्य स्थान में उच्च का है और इसके बाद फिर जो है और अच्छा पोजीशन पे है। मतलब 13 अप्रैल का आय का मालिक का शत्रु सूर्य बैठा हुआ शुक्र के साथ, वो भी अलग होगा, और शुक्र जो है एक स्वतंत्र रूप से आपको इनकम का सोर्स बनाएगा। यानी 13 अप्रैल का प्रमोशन का इनकम है, किस जहां से भी आपके पैसे फंसे हुए हैं चारों तरफ से धन की प्राप्ति के बहुत ही बेहतर संजोग होता हुआ दिखेगा कर्क राशि वाले। मतलब कर्क राशि वाले इस महीने दौलत की तो कमी ही नहीं है, बस आप ये सोचो कि पैसा लगाना कहाँ है। अब जब सभी चीजों की चर्चा हो रही है तो फिर वैवाहिक जीवन और लव लाइफ की क्यों ना करूं। चलिए जानते हैं कर्क राशि वाले वैवाहिक जीवन और लव लाइफ का हाल आपके जीवन में कैसा रहने वाला है अप्रैल के महीने में। प्रिय कर्क राशि वाले, ये बात सच्चाई है कि सप्तमेश का अष्टम भाव में बैठना, मैं बात कर रहा हूं शनि देव का, और सप्तम भाव पे केतु की दृष्टि पड़ना, ना ये वैवाहिक जीवन को स्टेबल रहने दे रहा है, और इधर आपके डेढ़ महीने से तो लव लाइफ की स्थिति का धज्जिया उड़ा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए क्या है, 6 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति जब पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे तो आपके जीवन में विवाह के रिश्ते अच्छे आने चालू हो जाएंगे। और इसी के साथ में जो है आपके लव लाइफ में थोड़ा हार्ड टॉक हो रहा था, मतभेदता हो रही थी, डिस्टर्बेंस हो रहा था, तो इसमें बेहतर सुधार के योग दिखने चालू हो जाएंगे। साथ में अगर आप अपने जीवन साथी के साथ या फिर लव लाइफ में किसी पार्टनर के साथ कुछ बड़ा व्यापार या अन्य क्षेत्रों में भी थे जिसके चलते सभी चीजें डिस्टर्ब हो रही थी, तो इस मामले में भी बहुत बेहतर लाभ होता हुआ दिखेगा। लेकिन जीवन में सबसे बड़ा बदलाव होना चालू हो जाएगा 23 अप्रैल से। जैसे ही आपका पंचम भाव का मालिक भाग्य में जाएगा और केंद्र त्रिकोण के साथ त्रिकोण का मालिक त्रिकोण भाव में बैठेगा, आपका इतिहास बदलना चालू हो जाएगा कर्क राशि वाले। यानी आपके जीवन में 23 अप्रैल के बाद प्रेम विवाह होना तय है। और जिनका वैवाहिक जीवन वाकई में खराब था, डिस्टर्बेंस था, कोई ढंग के रिश्ते नहीं आ रहे थे, तो आप 13 अप्रैल तक इंतजार कर लीजिए। जब द्वितीय से उच्च का होंगे तो गोचर में द्वितीय का मजबूत होना वैवाहिक जीवन की स्थितियों को बहुत ही बेहतर बनाने वाला होता है। यानी कहीं से घबराने की बात नहीं है। इस महीने आपके जीवन साथी का सपोर्ट भी है, सेपरेशन भी खत्म होगा, दूरियां भी जो है वो कम हो जाएंगी और 24 अप्रैल से तो डायरेक्ट विवाह का योग बन जाएगा, बहुत बेहतर है। चलिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न पे चर्चा करते हैं, भूमि मकान वाहन संपत्ति का हाल कैसा है। एक वर्ड में बात करूंगा, इसके मालिक सीधे आपके होते हैं शुक्र, और शुक्र जो है ये 24 अप्रैल से डायरेक्ट चतुर्थ भाव को देखेंगे, लेकिन इसका बड़ा बदलाव आपके जीवन में 13 अप्रैल से दिखना चालू हो जाएगा। 13 अप्रैल से जैसे ही शुक्र और सूर्य की युति समाप्त होगी, शुक्र उच्च का स्वतंत्र होकर के राहु के साथ अपने बल को बढ़ा करके इतिहास बदल देगा। यानी कर्क राशि वाले आपके जीवन में सीधी बात मैं करूं, 24 अप्रैल से भूमि मकान वाहन संपत्ति का लाभ है, माता से तालमेल अच्छा है, और जिनको बहुत बड़ा लिटिगेशन था प्रॉपर्टी में या वाहन वगैरह में या खानदानी संपत्ति में या सामाजिक संपत्ति में, तो 24 अप्रैल के बाद वो अब सॉल्व होता हुआ दिख रहा है। यानी आपको इस, इस, इस महीने संपत्ति की कमी तो हो ही नहीं रही है। संतान का हाल कैसा है और शिक्षा का हाल कैसा है, क्या एक बार में इस बात को बोल देना चाहिए? नहीं, थोड़ा काट के बोलूं तो ज्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, शनि की दसम दृष्टि वृश्चिक पे है और ये सच्चाई है कि जैसे ही ये चालू हुआ है छह महीने से, छह सात महीने से स्थितियां ठीक नहीं है। यह शिक्षा में बाधा हो रहा है, संतान कंसीव में दिक्कत हो रहा है। अब शनि का 6 अप्रैल से पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में जो प्रवेश होगा, शनि का जो वास्तविक तौर पे क्रूर दृष्टि है ये कम हो जाएगा। तो जब इनकी क्रूर दृष्टि कम होगी तो 6 अप्रैल से आपके शिक्षा में बढ़ोतरी हो जाएगा। कोई भी इंटरव्यू हो या एग्जामिनेशन है आपके फेवर में आएगा। संतान कंसीव होने से रिलेटेड शुभ समाचार मिलेगा। आप संतान के विवाह को लेके, आप संतान के शिक्षा को लेके, हेल्थ को लेके, करियर को लेके, पैसे को लेकर के जो बहुत चिंतित है या संतान से दूरियां बनी हुई हैं तो वह ठीक होगा, क्योंकि द्वितीय संतान को भी शनि ही टैकल कर रहा है वर्तमान समय में, तो द्वितीय संतान से भी तालमेल आपके जीवन में 6 अप्रैल से बहुत ही अच्छा होना चालू हो जाएगा और ये बहुत ही अच्छा रहेगा। हालांकि 9 अप्रैल से लेकर के 25 अप्रैल तक बुध का पंचम भाव पर दृष्टि रहेगा, तो आपको थोड़ा सा ज्यादा नहीं सोचना और क्रोध पर नियंत्रण रखना है, क्योंकि बुध चाहेगा कि थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस बना दे। तो आपको कुछ भी एडमिशन वगैरह कराना है तो 9 अप्रैल से बनेगा योग शिक्षा के मामले में, लेकिन थोड़ा सावधान होकर के। कैसा रहेगा आपके जीवन में वास्तविक तौर पे चलिए जानते हैं केस मुकदमा और कर्ज का हाल और स्वास्थ्य का हाल। सीधी बात करता हूं, जहां तक स्वास्थ्य की बात मैं करूंगा तो जो लोगों को भी प्रॉब्लम हो रही थी पेट से रिलेटेड, सर दर्द से रिलेटेड, आपके लिए 13 अप्रैल से सुधार होगा। लेकिन जिनका ज़्यादा तौर पे हृदय से रिलेटेड और इसके अलावा जो है ब्लड से रिलेटेड समस्या है या संतान कंसीव करके रखे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा हेल्थ इशू आ रहा है, तो आपको 23 अप्रैल तक सावधान रहना है। ये अंगारक दोष के कारण हो रहा है। केस मुकदमा की बात मैं करूं, सीधी बात मैं आपको बताना चाहता हूं, कहीं से भी नहीं घुमाऊंगा। आप 23 अप्रैल तक सावधान हो जाइए, ससुराल पक्ष से लड़ाई में सावधान हो जाइए, संपत्ति विवाद में सावधान हो जाइए, किसी प्रकार का कोई भी केस मुकदमा चल रहा है तो उसमें सावधान हो जाइए। 23 अप्रैल के बाद आपका समय बहुत ही अच्छा हो जाएगा। उपाय क्या करना चाहिए, 23 अप्रैल तक हनुमान चालीसा करना है तो करना है, जिस रूप में भी करो। और इसके अलावा जो है गणेश चालीसा का पाठ करना चालू कर दो। पर डे घर से निकलने से पूर्व आप नारियल का सेवन अवश्य करके निकलो, वो पानी वाला हो या सूखा हो, डजेंट मैटर, समय बहुत ही बेहतर जाएगा। तो प्रिय कर्क राशि वाले, अप्रैल महीने का संपूर्ण वास्तविक तौर पर राशिफल मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत किया है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।